हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel GS capsule में। I hope आप सभी लोग अच्छे होंगे और आपकी तैयारी अच्छी चल रही होगी। फ्रेंड्स, आप सभी को पता है हम अपने इस चैनल के माध्यम से UPPSC और UPSSSC से संबंधित लगातार स्टडी मटेरियल आपको प्रोवाइड करा रहे हैं। तो उसी संबंध में मैं हिंदी और जीएस के वीडियोस आपके लिए बना रहा हूँ UPSSSC के प्रीवियस ईयर के, जिसमें 2015 से 2022 तक के सारे क्वेश्चन हम रिवाइज कर रहे हैं। तो आज हम टॉपिक लेकर आए हैं कारक एवं परसर्ग। इसमें जितने भी प्रश्न आए हैं वो मैं आपको इस वीडियो में करा दूंगा। देखिए, इसमें वैसे तो मात्र चौंतीस प्रश्न आए हैं अभी तक, लेकिन मैंने एक बार पास बुक और है तो उसके भी जो क्वेश्चन है मैंने लगभग इसी में आपके सब कंपाइल कर दिए हैं। तो इसमें लगभग हम साठ से ज़्यादा प्रश्न देखेंगे। उसमें आपके सब यूपी पुलिस के एसआई वगैरह के प्रश्न हैं, तो वो आपकी तैयारी को ज़्यादा अच्छा करेंगे। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं। अगर चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ ऐसे ही इसको सब्सक्राइब कर लीजिए, आपके समर्थन की हमारे लिए काफ़ी ज़्यादा वैल्यू है। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला प्रश्न है, वह चम्मच से चावल खाता है, यानी चम्मच के द्वारा चावल खाया जाता है, तो कर्ता ने कर्म को करण के से द्वारा, ठीक है, तो करण कारक इसमें होगा। वह चम्मच से चावल खाता है, इसमें आपका करण कारक होगा। देखिए, कारक की अगर सिंपल डेफिनेशन की बात करें, कोई वाक्य है, कोई वाक्यांश है या कोई मुहावरा है, उसमें संज्ञा अथवा सर्वनाम का वाक्य के अन्य पदों से जो संबंध होता है उसे आप कारक कहते हैं। और स्पेशली इसमें आता है क्रिया के साथ जो संज्ञा अथवा सर्वनाम का संबंध होता है। इसकी तरह लगभग लगभग आपके आठ कारक हिंदी में माने जाते हैं। कर्ता कारक, कर्म कारक, करण कारक, संप्रदान कारक, अपादान कारक, संबंध कारक, अधिकरण कारक और संबोधन कारक, जो आप राइट में यहाँ पर पूरी टेबल देख सकते हैं। ठीक है, ये आप पूरा पढ़ सकते हैं। इसके विभक्ति चिन्ह वगैरह भी हमें सब यहाँ पर दिए हुए हैं। ठीक है, तो आगे देखते हैं, इसके बारे में थोड़ा सा देख लेते हैं। कर्ता अपनी क्रिया को संपादित करने के लिए जिस साधन का उपयोग करता है उस साधन विशेष की करण कारक की संज्ञा होती है। इसका परसर्ग क्या होता है आपका? इसका परसर्ग होता है से। वह जैसे इसका और एग्जाम्पल, वह कलम से पत्र लिखता है। और देखते हैं अगला प्रश्न हमारा, गहने अलमारी में है, अलमारी पद में किस तरह का कारक है? तो गहने अलमारी में है, तो इसमें क्या होता है, अधिकरण का जो विभक्ति चिन्ह है, अधिकरण का जो परसर्ग है वो है में और पर। तो गहने अलमारी में है तो इसमें क्या होगा, अधिकरण कारक होगा। निम्नलिखित में से किस वाक्य में अपादान कारक का प्रयोग हुआ है? तो अपादान कारक में क्या होता है आपका, जो से होता है, यानी अलग होने के सेंस में या पृथक्करण के सेंस में अपादान कारक का ज्यादातर यूज होता है। तो हम देखेंगे इसमें पृथक्करण का भाव कहां से आ रहा है, बिल्ली छत से कूद पड़ी। ठीक है, तो ऑप्शन सी जो है इसमें अपादान कारक होगा। भीम ने गदा से दुर्योधन को मारा, यहां गदा से पद में कौन सा कारक है? तो गदा से पद में यहां पर करण कारक है, यानी कर्ता ने कर्म को करण के से द्वारा, यानी किसके द्वारा मारा गया, गदा के द्वारा मारा गया। एक देखिए इसकी तरह एक प्रश्न इसमें और बनता है, मैं बताऊं आपको, वो ये बनता है कि भीम ने आप कोई भी नाम ले सकते हैं कि एक्स ने वाई को गदा फेंक कर मारा, तो फेंक कर मतलब यहाँ पर पृथक्करण का भाव आ गया। अगर फेंक कर मारा आपको दिख जाए तो वहां पर किस तरह का कारक होगा, वहां पर अपादान कारक होगा। ठीक है, कि गदा फेंक कर मारा, इसको याद रखिएगा, ये छोटा सा इसका एक ट्रिक है। आगे चलते हैं।
उस जगह एक सभा होने जा रही है, तो इसमें उस जगह में क्या है आपका, अगर आप बात करें उस जगह पर, सिंपल इसका मतलब आएगा कि उस जगह पर एक सभा होने जा रही है, तो में और पर किसका आपका विभक्ति चिन्ह होता है, ये अधिकरण कारक का विभक्ति चिन्ह होता है। तो आपका क्या होगा यहाँ पर, अधिकरण कारक होगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं क्रिया के आधार को सूचित करने वाली संज्ञा या सर्वनाम के स्वरूप को अधिकरण कारक कहते हैं। अधिकरण का शाब्दिक अर्थ है आधार या आश्रय, अतः अधिकरण से क्रिया होने के स्थान या आधार का बोध होता है। इसकी विभक्तियां क्या है, में, पे या फिर पर। आगे देखते हैं, पर किस कारक का परसर्ग है, तो अधिकरण के दो परसर्ग ज्यादातर आपके यूज होते हैं, में और पर, तो किसका है ये, अधिकरण का। अगर वीडियो पसंद आ रहा हो या क्वेश्चन अच्छे लग रहे हो तो प्लीज लाइक जरूर कीजिएगा। जिन शब्दों का प्रयोग वाक्य को श्रव्य भावार्थ और बल प्रदान करने के लिए होता है लेकिन वे वाक्य के अंग नहीं होते, क्या कहलाते हैं, इनको निपात बोला जाता है। ठीक है, एक थोड़ा सा नया प्रश्न है, देखिए कनिष्ठ सहायक में ही पूछा गया था आपका, तो आपके लिए काफी इंपॉर्टेंट है। इसके लिए क्या और एग्जाम्पल इसके क्या हो सकते हैं, भी, तो, तक, केवल ही, मात्र आदि। से यानी अलगाव या पृथक्करण किस विभक्ति चिन्ह, किस विभक्ति का बोधक चिन्ह है, तो किसका है ये, अपादान कारक का। मेरे हाथ में लेखनी है, इस वाक्य में कौन सा परसर्ग है, तो हाथ में, इसमें क्या आएगा, अधिकरण क्या होता है, में पर, ऑप्शन सी हमारा यहाँ पर ठीक होगा, अधिकरण कारक इसका सही आंसर है। अब अगला देखते हैं, जो मैंने बाद में इसमें और बुक्स के क्वेश्चन ऐड कर दिए हैं वो हम वहां से पढ़ना शुरू करेंगे। तो पहला प्रश्न है हमारा, कारक के कितने भेद हैं, तो कारक के कितने भेद माने जाते हैं, कारक के हिंदी में आठ भेद माने जाते हैं, मैंने आपको सबके नाम बता दिए, यहाँ पर आप नीचे फिर भी पढ़ सकते हैं, ये सब आपके टोटल आठ नाम हैं। आचार्य किशोरीदास वाजपेयी के मत से हिंदी में कितने कारक हैं, तो इनके अनुसार हिंदी में छह कारक हैं। क्रियापरक व्याकरणिक कोटि चिन्हित कीजिए, तो क्रियापरणिक क्रियापरक व्याकरणिक कोटि इसमें से क्या है, तो इसमें से है कारक। व्याकरण की वह कोटि जिसमें क्रिया निहित हो क्या कहलाती है, कारक कहलाती है। तो हो सकता है देखिए आपसे इसी तरीके से घुमाकर ये पूछ ले, कनिष्ठ सहायक का ही प्रश्न है। अब बात करते हैं कर्ता कारक के कुछ प्रश्नों की। निम्न में से कर्ता कारक वाला वाक्य छांटिए, तो इसमें कर्ता कारक की अगर बात करें, मोहन को जाना है, शीला को रोटी खिलाओ, शाम को मत आना, विमा को पुस्तक दे दो। तो इसमें देखिए कर्ता कारक जो है वो मोहन को जाना, इसमें कर्ता कारक है, बाकी सभी में इसमें आपको कर्म कारक दिखेगा। ठीक है, कर्म कारक। आगे देखते हैं, यहाँ पर आप पढ़ सकते हैं उपयुक्त विकल्पों में से मोहन को जाना है कर्ता कारक वाला है, बाकी सारे कर्म कारक वाले। सभी चिट्ठियां डाक से भेजी गई, सभी चिट्ठियां डाक से भेजी गई, इसमें कौन सा कारक है, इसमें करण कारक है, क्योंकि कर्ता ने कर्म को करण के से द्वारा यानी डाक के द्वारा भेजी गई, तो इसमें क्या होगा आपका करण कारक है। इसलिए लेकिन इसमें पूछा है आपका क्या है, इसमें कर्ता क्या है, तो इसमें कर्ता क्या है, चिट्ठियां, ऑप्शन डी।
इस वाक्य में डाक क्या है आपका? करण कारक है। भेजी गई क्रिया है, सभी क्या है? विशेषण, चिट्ठियां आपका क्या है? कर्ता है। तो ऐसे घुमाकर भी देखिए आपसे पूछ सकता है। प्रवीण के भाई ने प्रथम पुरस्कार प्राप्त किया, इस वाक्य में कर्ता कौन है? तो इसमें क्या है? प्रवीण का भाई। शिक्षक ने पाठ पढ़ाया, इसमें किस कारक का प्रयोग है? तो शिक्षक ने पाठ पढ़ाया, इसमें कर्ता कारक है। कर्ता ने कर्म को, आपने सुना ही होगा, सिंपल है वाला प्रश्न। तो आगे देखते हैं इसके कुछ और एग्जाम्पल, जैसे श्याम खाता है। आगे ने किस कारक का विभक्ति चिन्ह है? तो ने आपका कर्ता कारक का विभक्ति चिन्ह है। उसने टेढ़ी चाल चली, वाक्य में कौन सा कारक है? तो उसने टेढ़ी चाल चली में कर्ता कारक है। नौकर ने दरवाजा खोला, वाक्य के रेखांकित पद में कौन सा कारक है? नौकर ने दरवाजा खोला यानी इसमें कर्ता कारक है। दिए गए वाक्य में रेखांकित पद में नौकर में कर्ता कारक है। क्रिया को संपन्न करने वाला कारक कर्ता कारक कहलाता है, जिसका कारक चिन्ह क्या होता है? ने होता है। जैसे नौकर ने दरवाजा खोला, राम ने रावण को मारा। हिंदी में ने परसर्ग का प्रयोग किस स्थिति में किया जाता है? तो ने परसर्ग का प्रयोग अगर बात करें, भूतकाल में सकर्मक क्रिया के रहने पर कर्ता के साथ इसका प्रयोग किया जाता है। लोक सेवा आयोग का प्रश्न है। इसके अलावा देखिए और देख सकते हैं, मोहन ने पुस्तक लिखी, रहीम ने खाना खाया, राघव ने गीत गाया। निम्नलिखित में से कौन सा परगक परसर्ग कर्ता कारक में प्रयुक्त होता है? तो क्या होता है? ऑप्शन ए ने। अध्यापक ने बालकों को पाठ पढ़ाया। मैं आपको एग्जाम्पल ज्यादा समझाता हूं ताकि अगर इस तरीके से एग्जाम्पल आए तो आप उसको आराम से टैकल कर लें। अगला देखते हैं कर्म कारक। अब हमारे कर्म कारक के कौन कौन से प्रश्न पूछे गए हैं। प्रवीण के भाई ने प्रथम पुरस्कार प्राप्त किया, तो इसमें कर्म क्या है? तो कर्म क्या है आपका? प्रथम पुरस्कार। अगला देखते हैं, अगला देखते हैं, हरि मोहन अपनी बहन को पुस्तक देता है, इस वाक्य में रेखांकित पद में कौन सा कारक है? तो कर्ता ने कर्म को, तो इसमें कौन सा कारक होगा आपका? इसमें कर्म कारक होगा। मां ने बाजार से कपड़ा खरीदा, इस रेखांकित में रेखांकित का कारक बताना है हमें। तो मां ने बाजार से, कर्ता ने कर्म को करण के से द्वारा, तो लेकिन इसमें देखिए क्या हुआ, बाजार से कपड़ा खरीदा, यहाँ पर रेखांकित भाग में कर्म कारक है। मां ने बाजार से कपड़ा खरीदा में रेखांकित पद कर्म कारक है, जिस पर क्रिया का प्रभाव पड़े उसे कर्म कारक कहते हैं। ऑप्शन सी हमारा यहाँ पर ठीक होगा। अगला, मैं प्रतिदिन दूध पीता हूं, वाक्य में रेखांकित पद में कौन सा कारक है? तो दूध में आपका क्या कारक है? कर्म कारक है। वह कारक जो क्रिया से प्रभावित होता है उसे कर्म कारक कहते हैं, जो हमने ऊपर देखा था।
कर्म कारक का विभक्ति क्या है? तो कर्म कारक की विभक्ति क्या है? को। आगे, को किस कारक की विभक्ति है? निम्नलिखित में से सही विकल्प का चयन करें। तो को किसकी है आपकी? कर्म कारक। मैं रात को देर से लौटूंगा, आप घर ही रहिएगा, आपसे टेलीफोन पर बात करूंगा। इसमें रात को क्या है आपका? तो रात को इसमें कर्म कारक है। आगे देखते हैं, कर्म कारक का चिन्ह निम्न में से कौन सा है? तो इसमें से कौन सा है? को जो है वो कर्म कारक का चिन्ह है। तो देखिए सारे प्रश्न आपके प्रीवियस ईयर में इस तरीके के पूछे ही जाते रहते हैं। आगे देखते हैं, बच्चे बस से पाठशाला जाते हैं, इस वाक्य में कौन सा कारक है? तो कर्ता ने कर्म को करण के से द्वारा यानी बस के द्वारा वो कहाँ जाते हैं? पाठशाला जाते हैं। तो इसमें कौन सा होगा आपका? करण कारक होगा। कानों सुनी बात पर यकीन मत करो, इस रेखांकित पद का कारक बताइए। तो क्या है आपका? इसमें करण कारक है। इसका मतलब क्या हुआ? जैसे कानों सुनी मतलब कान से सुनी, यहाँ करण कारक चिन्ह से है जो क्रिया या सुनने का संबंध कान से स्थापित कर रहा है। करण कारक किस वाक्य में है ये हमें बताना है। तो इसमें देखते हैं, राम को फल दो, वह कलम से लिखता है, तो करण के से द्वारा यानी कलम के द्वारा लिखता है, तो ऑप्शन बी में आपका करण कारक होगा। उसने उसे छल से पराजित किया, में छल से कौन सा कारक है? तो छल के द्वारा पराजित किया, तो इसमें कौन सा कारक होगा? इसमें करण कारक आपका होगा। करण का क्या अर्थ होता है? इसका अर्थ होता है साधन या माध्यम, अतः क्रिया के करने अथवा होने के साधन या माध्यम वाले संज्ञा या सर्वनाम पद करण कारक कहलाते हैं। आगे, से के द्वारा किस कारक का परसर्ग है? तो ये करण कारक का परसर्ग है। आगे देखते हैं, संप्रदान कारक। संप्रदान कारक का क्या होता है? कर्ता ने कर्म को करण के से द्वारा संप्रदान के लिए, तो इसमें के लिए ज्यादातर यूज होता है। आप देखते हैं यह ताले की चाबी है, रेखांकित में कौन सा कारक है? तो इसमें संप्रदान कारक है। यहाँ वस्तुतः यहाँ पर संबंध कारक है, परंतु विकल्प ना होने के कारण संप्रदान कारक मान लिया जाता है। उत्तर प्रदेश पुलिस भर्ती बोर्ड द्वारा इस प्रश्न का उत्तर संप्रदान कारक को ही माना गया है, वैसे इसमें संबंध कारक है। राम ने सॉरी राजा ने ब्राह्मण को धन दिया, वाक्य के रेखांकित पद में कौन सा कारक है? तो क्या है? संप्रदान कारक है। राजा ने ब्राह्मण को धन दिया, इस वाक्य में राजा द्वारा धन दिया जा रहा है, जहां देने का भाव होता है वहां को में संप्रदान कारक होता है। गरीब को धन दो, तो सिंपल वही है, बार फिर से सेम प्रश्न है, संप्रदान कारक, जहां देने का भाव होता है वहां पर को में संप्रदान कारक होता है।
रेखांकित पद का कारक पहचान कर सही विकल्प चुनिए। उसने अपने मित्र को दो पुस्तकें दी, तो उसने अपने मित्र को दो पुस्तकें दी, इसमें किस तरीके का कारक होगा? फिर से वही संप्रदान कारक होगा, क्योंकि यहाँ पर देने का भाव आ रहा है। इस तरीके का प्रश्न आपका lekhpal के मुख्य परीक्षा में भी पूछा गया था, जिस पर ऑब्जेक्शन भी किया गया था, जहां पर यह पूछा गया था कि हरि मोहन को रुपए देता है, वो वाला जो प्रश्न था वो भी कुछ इसी तरीके का प्रश्न था। मैंने राधा के लिए कपड़े खरीदे, इस वाक्य में कारक का प्रकार बताइए। तो सिंपल सिंपल इसमें तो दिख ही रहा है संप्रदान के लिए, ऑप्शन सी। राजा भिक्षुक को दान देता है, इस वाक्य में कौन सा कारक है? यहां पर संप्रदान कारक है। जैसे और एग्जाम्पल, रहीम गरीब को कंबल देता है, राजा सेवक को कंबल देता है, वाक्य में रेखांकित पद में कौन सा कारक है? तो इसमें संप्रदान कारक है। निम्नलिखित में से संप्रदान विभक्ति का चिन्ह कौन सा है? तो के लिए ऑप्शन ए। अब देखते हैं अपादान कारक। वह घर से बाहर गया, इस वाक्य में से कौन सा कारक है? वह घर से बाहर गया, तो यहाँ पर पृथक्करण का भाव आता है या अलगाव का भाव आता है, तो कौन सा कारक होगा? अपादान कारक होगा। इसको पहचानना आसान है थोड़ा सा, क्योंकि पृथक्करण वगैरह में आपको दिख जाएगा साफ साफ। अपादान कारक किस वाक्य में है? वृक्ष से पत्ते गिरते हैं, तो देखिए पहला ही प्रश्न, आप पहला ही ऑप्शन बिल्कुल ठीक है। धोबी को धुलने के लिए कपड़े दो, तो इसमें कौन सा कारक है? कर्म कारक। उसकी गाय सुंदर है, इसमें संबंध कारक है। वह फल खाता है, इसमें कर्म कारक है। उससे अच्छे तो आप हैं, इसमें कौन सा कारक है? तो उससे अच्छे तो आप हैं, इसमें अपादान कारक है। वाक्य में उससे की तुलना आपसे की गई है, अतः उसमें अपादान कारक होगा। तुलना में जिसे श्रेष्ठ बताया जाए उसमें पंचमी विभक्ति होती है, जैसे धनात विद्या गरियसी, धन से विद्या महान है, वाक्य में धन की तुलना विद्या से की गई है। आगे चलते हैं। मेरे घर से आपका घर पांच किलोमीटर दूर है, इस वाक्य में घर से कौन सा कारक है? तो इसमें घर से आपका अपादान कारक है। राम सीता से सुंदर है, इस वाक्य में कौन सा कारक है? तो यहाँ पर फिर से तुलना हो रही है, तो यहाँ पर कौन सा कारक होगा? अपादान कारक होगा। जिसमें से तुलना, समानता, अलगाव का भाव होता है वहां पर अपादान कारक आपको मिलेगा। जैसे हिमालय से गंगा निकलती है, वह घर से बाहर गया, इस तरह का प्रश्न बहुत आता है इसमें कि वह घर से बाहर गया। सीमा कुत्ते से डरती है, इस वाक्य में कौन सा कारक है? तो इसमें भी आपका अपादान कारक है। भय एवं रक्षा के भाव में अपादान कारक होता है, तो एक ये फैक्ट भी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। जो भी आपको नया सीखने के लिए मिलता है, अगर आपके कहीं नोट्स बने हुए हैं तो आप उसमें नीचे ये वाले पॉइंट्स एडिट कर सकते हैं जो प्रीवियस ईयर में आपसे पूछे गए हैं, इससे आपका कोई प्रश्न बाहर या गलत नहीं होगा। वह मुझसे अलग रहता है, रेखांकित शब्द के आधार पर बताइए कि यहाँ कौन सा कारक है, तो यहाँ पर अलगाव का है, तो यहाँ पर अपादान कारक होगा।
वृक्ष से पत्ता गिरता है, तो ये तो हमने ऊपर ही देख लिया था, इसमें अपादान कारक है। बाकी आप और देखते हैं, कुछ देखते हैं। रमेश साइकिल से बारात जाता है, तो इसमें करण कारक है। वह छत पर बैठा है, इसमें अधिकरण कारक है। वह बाजार को जा रहा है, इसमें कर्म कारक है। आगे देखते हैं, पेड़ से पत्ते गिरते हैं, वाक्य में पेड़ से पद में किस कारक का प्रयोग हुआ है? तो पेड़ से पद में आपका अपादान कारक का प्रयोग किया गया है, क्योंकि यहाँ पर अलगाव की स्थिति पैदा हो रही है या अलगाव का भाव पैदा हो रहा है। से अलगाव किस विभक्ति का बोधक चिन्ह है? तो ये अपादान कारक का विभक्ति चिन्ह है। संबंध कारक देखते हैं, मां का लड़का कहाँ गया, उद्देश्य का विस्तार भेद लिखिए, तो यहाँ पर संबंध कारक है। वह कार मेरी है, इस वाक्य में कौन सा कारक है? तो इसमें भी आपका संबंध कारक है। वाक्य में जिस शब्द से क्रिया के संबंध का बोध होता है उसे क्या कहते हैं? वहां पर आपका संबंध कारक होता है। जैसे का, की, के, रा, री, रे, इस तरीके के शब्द आपको इसमें देखने के लिए मिलेंगे। अगला देखते हैं, मेरी लड़की कौन है, वाक्य में कौन सा कारक है? तो इसमें आपका संबंध कारक है। अधिकरण कारक, अधिकरण का क्या होता है आपका साइन में और पर, तो इसमें कहां पर अधिकरण कारक है? वह घर में नहीं है, तो इसमें अधिकरण कारक है। क्रिया का आधार सूचित करने वाला कारक कौन सा है? तो क्रिया का आधार या आश्रय मैंने आपको बताया था, इसमें कौन सा कारक होगा? अधिकरण कारक होगा, ऑप्शन सी। तोता डाली पर बैठा है, इस वाक्य में कौन सा कारक है? तो अधिकरण का क्या होता है? में और पर, तो इसमें अधिकरण कारक होगा। ठीक समय पर आ जाना, इसमें कौन सा कारक है? तो इसमें आपका अधिकरण कारक है, यानी ठीक समय पर आ जाना एक तरह से। आगे इसके अलावा और चिड़िया पेड़ पर बैठी है, ठीक समय पर आ जाना, घड़े में पानी है, इन सभी में अधिकरण कारक है। वह अगले साल आएगा, इस वाक्य में कौन सा कारक है? ये थोड़ा सा अलग है, तो इसमें अधिकरण कारक है, तो इसका थोड़ा सा एक्सप्लेनेशन पढ़ लेते हैं। क्रिया आधार को सूचित करने वाले संज्ञा या सर्वनाम के स्वरूप को अधिकरण कारक कहते हैं। इसका कारक चिन्ह में और पर है। अधिकरण का शब्द शाब्दिक अर्थ है आपका आधार, जैसे सिंह वन में रहता है, पुस्तक मेज पर है, सौम्य घर में है, या फिर वह अगले साल आएगा। अगला देखते हैं, मुख्य अतिथि के सम्मान में यह आयोजन किया गया है, इस वाक्य में रेखांकित शब्द में कारक बताइए, तो इसमें अधिकरण कारक है। कुर्सी पर मास्टर जी बैठे हैं, इस वाक्य में कुर्सी शब्द में कुर्सी शब्द किस कारक में है? तो ये किस कारक में है? ये अधिकरण कारक में है। जैसे कुर्सी पर मास्टर जी बैठे हैं, मैं पांच मिनट में आ रहा हूं। निम्न में अधिकरण कारक का परसर्ग कौन सा है? तो में और पर, पर ऑप्शन ए।
घोंसले में चिड़िया है, इसमें कौन सा कारक है? तो वही घोंसले में आपका इसमें अधिकरण कारक होगा। अगला देखते हैं, मेरे हाथ में लेखनी है, इस वाक्य में कौन सा परसर्ग है? तो इसमें अधिकरण परसर्ग है। अगला देखते हैं और इसका अंतिम प्रश्न है, पर किस कारक का परसर्ग है? तो पर जो है ये अधिकरण कारक का परसर्ग है। ठीक है, तो यही देखिए हमारे सारे प्रश्न थे जो हमने दो अलग अलग बुक से डिस्कस किए कारकों से संबंधित। मुझे नहीं लगता इससे बाहर कोई कारक का प्रश्न जाना चाहिए, लगभग हर तरीके का हमने एग्जाम्पल इसमें देख लिया और जितने तरीके के प्रश्न बन सकते हैं वो हमने इसमें देख लिया। तो अगर आपको वीडियो पसंद आया हो, लगा हो आपको एग्जाम के पर्सपेक्टिव से यूजफुल है, तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब आप कर सकते हैं इसी तरह के और वीडियोज़ के लिए। तब तक अपनी पढ़ाई आप करते रहिए। मेरी तरफ से आप सभी को all the best, thank you so much.